दोस्तों बता दें, Hssc ने Haryana Police Female Constable Durga Skhati का एग्जाम नोटिस है वो जारी कर दिया है। और दोस्तों इसमें आपको बता दें टोटल वैकेंसी के बारे में भी बताएंगे कि इसमें कितनी टोटल वैकेंसी है, आपने कितनी वैकेंसी पर फाइट करनी है, और उसके साथ ही आपको एग्जाम डेट के बारे में कब आपके एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे, और Haryana Police Female Constable Durga Skhati का जो रिटन एग्जाम होगा, जो आपका पेपर है उसका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है, पीएसटी आपके कब होंगे, पीएमटी कब होगा, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपने कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं और कब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाएगा, क्या आपकी सैलरी रहने वाली है और जॉब लोकेशन आपकी वो क्या रहने वाली है। अगर आप इस बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लें, साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों Hssc ने जो ऑफिशियल नोटिस जारी किया है, एग्जामिनेशन नोटिस, उसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप ये नोटिस हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं, Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों देख सकते हैं, notice to the candidate for the written examination of female constable Durga Skhati advertisement number चार स्लैश दो हज़ार बीस, कैटेगरी नंबर तीन। दोस्तों दुर्गा शक्ति का काफ़ी कमेंट आ रहे थे दुर्गा शक्ति के एग्जाम को लेकर कि कब एग्जाम करवाया जाएगा। तो दोस्तों इसका इंतज़ार आपका ख़त्म हो चुका है। आपका जो एग्ज़ाम है वो बारह दिसंबर को करवाया जाएगा, संडे को सुबह साढ़े दस बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक आपका एग्ज़ाम रहेगा। ओनली मॉर्निंग सेशन में ही आपका एग्ज़ाम रहेगा, यानी कि एक ही शिफ्ट रहेगी आपकी मॉर्निंग में। आप ये देख सकते हैं दोस्तों, female constable Durga Skhati advertisement number चार स्लैश दो हज़ार बीस, कैटेगरी नंबर तीन, और अपना डेट और टाइम आप ये देख सकते हैं। बाकी की जो डिटेल है, आपका कहाँ सेंटर आएगा वो आप अपने एडमिट कार्ड पर देख सकते हैं। दोस्तों इसमें छः सौ अट्ठानवे जो है वो आपकी टोटल पोस्ट हैं। अपने छः सौ अट्ठानवे पोस्टों पर ये वैकेंसी निकाली गई थी और छः सौ अट्ठानवे पोस्टों पर ही आपकी ये भर्ती की जा रही है। तो दोस्तों अब बात करते हैं अब आपका जो कितने नंबर का पेपर होगा। दोस्तों इसमें टोटल सौ नंबर का होगा, लेकिन रिटन एग्जामिनेशन आपका जो है वो रिटन एग्जामिनेशन आपका अस्सी नंबर का होगा दोस्तों, और इसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे।
सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे और आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा। एक क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो आपका रहेगा जीरो पॉइंट एट जीरो, यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तो आपका इतना मार्क्स मिलेंगे आपको। उसी प्रकार से आपने अस्सी मार्क्स प्राप्त करने हैं। पेपर पैटर्न की बात करें तो इसमें दोस्तों आप ये देख सकते हैं general study, general science, current affair, reasoning में और ये आप ये देख सकते हैं सब्जेक्ट, इनमें से दस दस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। बाकी आप अपने ट्वेल्थ जो है उसके रिलेटेड ही आपको इसमें प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों। ट्वेल्थ के रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ज़्यादा हार्ड पेपर शायद आपका नहीं होगा, क्योंकि हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल में हरियाणा जीके नहीं आई थी। तो सिर्फ हरियाणा जीके ही नहीं आई थी, क्योंकि उसमें बताया तो गया था कि पच्चीस परसेंट हरियाणा जीके देंगे, लेकिन उसमें सिर्फ एक क्वेश्चन ही हरियाणा जीके का आया हुआ था। इसलिए आप ज़्यादा हरियाणा जीके की ओर न बढ़कर आप बाकी सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करें और उसके साथ साथ हरियाणा जीके को भी आप साथ साथ रखें। ये नहीं है कि हरियाणा जीके को बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि एक वीडियो देखी थी मैंने, उसमें वो सर बता रहे थे कि हरियाणा जीके के पीछे ही पड़े हुए हैं बच्चे। जब भी उन्होंने ये पूछा कि किस चीज़ की क्लास लगाई जाए तो सिर्फ और सिर्फ बच्चों ने यही कहा हरियाणा जीके। आप हरियाणा जीके पर इतना फोकस नहीं करें, क्योंकि पच्चीस परसेंट आनी है, पिचहत्तर परसेंट तो फिर भी अलग है आपका, पिचहत्तर परसेंट तो फिर भी अलग रह जाता है, उस पर ज़्यादा फोकस दो अब, ना कि अपने जीके पर। अगर आए भी जीके तो सिर्फ आपकी पच्चीस परसेंट ही जीके आएगी, ज़्यादा नहीं आएगी उसमें। और आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। ये तो हमेशा से ही होता आ रहा है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों जो आपकी लैंग्वेज है उसमें मीडियम है, उसमें आपका पेपर आता है, तो उसमें तो आपको समझने की ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी। अगर इंग्लिश में नहीं आता है तो आप हिंदी में देख सकते हैं, हिंदी में कोई शब्द नहीं आता है तो आप इंग्लिश में देख सकते हैं। तो ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों। और इसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं, आप जितने क्वेश्चन आते हैं उतने करके आए। अगर तुक्के मार के आते हैं बच्चों क्वेश्चन में तो आप करके आ सकते हैं, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। और आप ये इस नोटिस में भी देख सकते हैं कि आपकी नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। No negative marking wrong question, क्या आप गलत क्वेश्चन कर देते हैं तो उसकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है। और एक क्वेश्चन का जो आपका नंबर है वो जीरो पॉइंट एट आपका मार्क्स रखा गया है। दोस्तों अब बात करते हैं आपके पीएसटी फिजिकल स्कैनिंग टेस्ट की। इसमें आप ये देख सकते हैं इसमें आपकी करवाई जाएगी दौड़। फिजिकल स्कैनिंग टेस्ट में आपकी दौड़ होगी जो कि एक किलोमीटर है, छः मिनट का आपका समय, जो कि Haryana Police Female Constable का जो पीएसटी हुआ था वो बिल्कुल सेम प्रोसेस रहने वाला है। आरएफआईडी जो चिप है वो आपके लगाई जाएगी, उसी से आपकी जो मिनट है उनको काउंट किया जाएगा। एक एक सेकंड का उसमें पता लग जाएगा कि किस कैंडिडेट ने कितने समय में एक किलोमीटर रेस है उसको कंप्लीट किया है। तो डिवाइस आपके लगा दिया जाएगा। और जिन्होंने फीमेल कांस्टेबल का एग्ज़ाम दिया है, जो पीएसटी के लिए गए हैं, उन्होंने तो पता भी है किस प्रकार से पीएसटी की प्रोसेस जो है वो रहती है, उन्हें तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। और आपका जो फिजिकल स्कैनिंग टेस्ट है, जैसे ही आपका रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट आता है तो उसके तीन से चार दिन के बाद ही आपका फिजिकल स्कैनिंग टेस्ट होगा। ये भी आप ध्यान में रख लेना, क्योंकि Hssc लगातार ये आप देख भी सकते हैं, जितने भी पीछे Haryana Police male constable, female constable, SI के जो भी एग्जाम हुए हैं और जो फीमेल कांस्टेबल एसआई के जो भी एग्जाम हुए हैं अभी तक हरियाणा पुलिस के, उसमें जैसे ही रिटन एग्जामिनेशन का रिजल्ट जारी होता है उसके तीन या चार दिन के बाद आपका फिजिकल के लिए बुलावा आ जाता है, यानी कि आपका पीएसटी हो जाता है। जैसे ही आप पीएसटी को क्लियर करते हैं उसके तीन चार दिन के बाद, और जो हरियाणा पुलिस एसआई का है और फीमेल एसआई का है, उनका तो रिजल्ट ही उसी दिन जारी कर दिया था जिस दिन लास्ट जो डेट थी आपकी पीएसटी की, उसी दिन शाम तक आपका रिजल्ट भी जारी कर दिया था। तो Hssc फास्ट प्रोसेस में है दोस्तों, आप इसको हल्के में न लें। अब दोस्तों अब बात करते हैं आपके फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की, पीएमटी की। जो कैंडिडेट पीएसटी को क्लियर करता है सिर्फ उन्हीं को पीएमटी के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप पीएम पीएसटी को क्लियर नहीं करते हैं तो आपको पीएमटी के लिए नहीं बुलाया जाएगा। आप ये देख भी सकते हैं। तो दोस्तों आपने सबसे पहले तो आपकी जो एक किलोमीटर की जो रेस है उसको कंप्लीट करोगे आप अगर छः मिनट से पहले पहले, तो ही आपको पीएमटी के लिए बुलाया जाएगा। अगर आप उसको क्लियर नहीं करते हैं तो आपको पीएमटी से बाहर कर दिया जाएगा, जो आगे की जो प्रोसेस है उसी से बाहर कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों आपके जो एक्स्ट्रा मार्क्स हैं उनकी। एजुकेशन के जो एक्स्ट्रा मार्क्स हैं वो आपके सात नंबर रखे गए हैं। इसी प्रकार से अगर आप हायर एजुकेशन ग्रेजुएशन कर रखी है तो उसके आपको चार नंबर मिलेंगे। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है तो आपको उसके तीन नंबर मिलेंगे। और उसके बाद दोस्तों अगर आपने एनसीसी सर्टिफिकेट प्राप्त कर रखी है ए बी सी लेवल की, तो उसी के पर आधार पर आपको एक दो तीन आपको नंबर मिलेंगे। और मैक्सिमम इसमें तीन नंबर रखे गए हैं आपके एन एनसीसी सर्टिफिकेट के। तो दोस्तों क्वालिफिकेशन के आपके सात नंबर हैं, एनसीसी के आपके तीन नंबर हैं। तो आप ये देख सकते हैं अस्सी नंबर का आपका रिटर्न एग्जामिनेशन है। दस नंबर आपके जो एक्स्ट्रा मार्क्स हैं वो गवर्नमेंट लेस जॉब और फादर लेस वाले जो पाँच पाँच नंबर हैं वो आपके रहने वाले हैं। बाकी की आप ये डिटेल्स देख सकते हैं दोस्तों।
आप ये देख सकते हैं 10 नंबर आपके सोशल इकोनॉमिक्स के हैं और उसके बाद ही आपकी मेरिट लिस्ट है वो जारी की जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों आपके रिजल्ट एग्जामिनेशन की, किस प्रकार से आपका रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। तो दोस्तों इसमें आपका एक ही शिफ्ट में एग्जाम है। नॉर्मलाइजेशन का तो इसमें कोई सवाल होता ही नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन करके ही आपका रिजल्ट जारी होगा। जैसे ही आप रिटन एग्जामिनेशन को क्लियर करते हैं तो उसके बाद आपको पीएसटी के लिए, और पीएसटी को क्लियर करते हैं तो आपको पीएमटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। आप ये देख सकते हैं दोस्तों। और आपके एडमिट कार्ड हैं वो 4 दिसंबर से आप हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही एडमिट कार्ड का लिंक एक्टिवेट होता है तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। इसलिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन जरूर करें। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये तो है दोस्तों आपका जो Hssc ने अभी अभी 3 तारीख को ये नोटिस जारी किया था उसके बारे में। इसमें आपके काफ़ी पॉइंट जो है वो क्लियर हो चुके हैं। अब आपकी जो सैलरी है वो अपने सेल आपकी जो जॉब लोकेशन है वो आपको पता ही है, हरियाणा होने वाली है। हरियाणा से बाहर आपकी कहीं पर भी ड्यूटी नहीं होगी, ये तो आपको सभी को पता है दोस्तों। फिर भी अगर आपने कोई जानकारी चाहिए तो आप Telegram Channel पर पूछ सकते हैं। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो यूट्यूब चैनल Yogi Smart को Subscribe कर लें, साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।